अस्सलाम वालेकुम everyone, welcome back to my channel. तो आज मैं जी बनाने लगी हूँ mango custard. बहुत ही आसानी से बन जाता है और बहुत ही जल्दी से तैयार हो जाने वाली रेसिपी है, जो कि अगर कोई मेहमान भी आ जाए आपके घर तो आप बहुत ही जल्दी से इसको जो है वो रेडी कर सकते हैं और ज़्यादा देर नहीं लेता है। ये बहुत आसान रेसिपी है इसकी। तो अब हम जो हम हैं, हम अपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं, रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले मैंने ले लिया है दूध और उसको मैं कर रही हूँ बॉईल। ऑलरेडी बॉईल है, लेकिन इसको दोबारा से बॉईल करूँगी मैं, क्योंकि इसके अंदर मैंने डालनी है शुगर। और उसके बाद जी मैंने ले लिया है जी कस्टर्ड मैंगो, इसको मैं कर रही हूँ ओपन। और इसमें से ये निकला है इस तरह से पैकेट है ये। इसमें से तकरीबन ना दो दफ़ा बनेगा कस्टर्ड, क्योंकि ये सारा नहीं हम डालेंगे इसमें, ये दो दफ़ा बनाने के लिए होता है। ये सौ ग्राम है तो ये दो दफ़ा जो है यूज़ होगा। तो यहाँ पे मैंने ले लिया है जी दूध एक छोटी सी बाल्टी में, जो कि गर्म नहीं है, ये ये फ्रिज का दूध है बिल्कुल। और साथ ही मैंने ले लिया है जी कस्टर्ड, हाफ़ ले लिया है उसमें से, पैकेट में से ना मैंने हाफ़ निकाल लिया था और हाफ़ उसी में ही रहने दिया। तो इसको अब मैंने इसमें डाल के ना इसको मैंने अच्छे से कर लेना है जी मिक्स, अच्छे से मुलायम कर लेना है इसको, इसमें कोई लम्ब वगैरह ना रहे। और ना इसको अच्छे से मुलायम कर लेना है। और ना फिर मैंने ना इसमें ऐड कर देनी है शुगर। दूध के अंदर मैं शुगर ऐड कर दूँगी। शुगर ये है जी सा, सात चम्मच है ये, सात चम्मच मतलब कि खाने के चम्मच होते हैं ना, ये वो चम्मच है सात। अच्छा जी, फिर उसके बाद जो है ना अच्छे से इसको करके मिक्स शुगर को, फिर मैं इसमें डाल दूँगी जो मैंने कस्टर्ड बनाया मैं वो इसमें ऐड कर दूँगी। साथ साथ जो है वो चम्मच घुमाते रहना है, वरना नीचे लग जाएगा और ख़राब हो जाएगा, फिर सारे का सारा ज़ाया हो जाएगा। इसको आपने चलाते रहना साथ साथ ना। ये देखें ये रेडी हो होने वाला है, बस ये ऐसा ऐसा गाढ़ा होता रहेगा। और आप आप चेक करते रहिएगा कि आपको कितना गाढ़ा चाहिए, ज़्यादा गाढ़ा चाहिए तो अच्छे से इसको कर लीजिए गाढ़ा, अगर कम गाढ़ा चाहिए तो फिर इसको जैसे आपको पसंद हो आप वैसे इसको यूज़ कर सकते हैं। ये देखें जी काफ़ी हद तक जो है ना वो गाढ़ा हो चुका है, हम थोड़ा गाढ़ा करेंगे इसे। और इसके बाद जो है ना हम इसको निकाल लेंगे बाउल में और फिर इसको हम रख देंगे फ्रिज में ठंडा होने के लिए। ये देखें जी अब ना मैं इसको निकाल रही हूँ एक बाउल में। बहुत ही अच्छी सी खुशबू आ रही थी इसमें से मैंगो की। मैंगो का फ्लेवर तो वैसे भी बहुत अच्छा लगता है, चाहे किसी भी चीज़ में हो ना, मैंगो का फ्लेवर तो ज़बरदस्त होता है, हर किसी का फेवरेट होता है। तो जी ये फिर मैंने इसके बाद मैंने रख दिया था फ्रिज में इसको ठंडा होने के लिए। और जी फिर ये हो गया था बिल्कुल रेडी खाने के लिए। और जी मुझे दीजिए अब इजाज़त, मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।